तो दोस्तों सबसे पहले आपने अपने प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और जैसे आप अपने प्ले स्टोर को ओपन करते हैं, आपने सर्च बार में जो है वो टाइप करना है blue jeans और इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आपको इस तरह का जो है वो मिलेगा। आपने इसको इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद आप इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पर मैं सिंपली ओपन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को जो है वो मिल जाएगा। blue jeans ऊपर लिखा हुआ है। अब आप नीचे जैसे देखेंगे तो आपको ज्वाइन ए मीटिंग यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से अपनी मीटिंग जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप न्यू हैं और आप अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं तो आप साइन अप पर क्लिक करेंगे सबसे नीचे। तो जैसे आप इधर क्लिक करते हैं, अब आपको ये एक ब्राउज़र के थ्रू यहाँ पर ओपन करेगा और आपसे यहाँ पर कुछ अग्री करेगा। तो आपने यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है। जैसे आप अग्री पर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करें ऊपर को और यहाँ पर आपने अपना first name, last name, email address, phone number और कंपनी नेम, ये सारी चीज़ें जो है वो डालनी है। तो आपको मैं बता देता हूँ कैसे करना है। तो यहाँ पर आप फर्स्ट नेम डालेंगे, उसके बाद आप लास्ट नेम डालेंगे जैसे कि मैं डाल रहा हूँ यहाँ पर। उसके बाद अपना कोई एक ईमेल एड्रेस एंटर कर दें जिसे भी आप बना रहे हैं। उसके बाद आपने अपना फ़ोन नंबर एंटर करना होगा। तो यहाँ पर आप अपना फ़ोन नंबर एंटर करें जो भी आप फ़ोन यूज़ करते हैं फ़िलहाल के लिए। तो जैसे आप यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डालते हैं, उसके बाद अपना कंपनी का नेम। तो कंपनी का नेम ऐसे नहीं है कि भाई आपके पास कंपनी होनी चाहिए। यहाँ पर मैं अपने चैनल का नाम जो है वो डाल रहा हूँ। आपकी कंपनी जो है वो छोटे से छोटी भी हो सकती है। तो सिंपली आप अपना एक कंपनी का जो ब्रांड नेम है वो दे दें। उसके बाद अपनी कंपनी का साइज़ जो होता है वो आप अपनी कंपनी का साइज़ यहाँ से सिलेक्ट कर लें। तो जैसे आपने यहाँ पर कंपनी का साइज़ जो है वो एक से सौ के बीच में मैंने सेलेक्ट कर लिया, बहुत छोटी सी कंपनी है। उसके बाद आप अपना जो जॉब रोल है वो सिलेक्ट करें, जैसे कि मैं स्टूडेंट पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपने अपनी जो है वो कंट्री सेलेक्ट करनी होती है कि किस कंट्री से आप इसको यूज़ करना चाहते हैं। तो मैंने India यूज़ कर लिया है। उसके बाद आपने इस चेक बॉक्स पर जो है वो क्लिक करना होता है। तो जो भी यहाँ पर आपको चेक बॉक्स दिख रहा है उस पर यहाँ पर टिक करें। उसके बाद आपको नीचे सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते हैं, अब आपको ये बोल रहा है कि देखिए यहाँ से आपका जो वो हो चुका है, आपने इसको कंफर्म करना होगा। तो उसके लिए आपको इंस्ट्रक्शन भी दे रहा है कि आप अपना ईमेल खोलेंगे और ईमेल के थ्रू अपना वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ से मैं जो है अभी इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ और अपने ईमेल को ओपन कर लेता हूँ। तो आपने सिंपली ईमेल को ओपन करना होगा। जैसे हम लोग ईमेल में आते हैं, देखिए ऊपर ही टॉप में मिल जाता है blue jeans की तरफ से एक ईमेल, तो इसको ओपन करें और आपको नीचे जैसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक बटन मिल जाएगा वेरीफाई ईमेल एड्रेस। तो आपने इसी बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप इधर क्लिक करेंगे, अब आपको इधर पासवर्ड और मतलब कि ये पासवर्ड सेट करने के लिए आपको एक दो बॉक्स मिल जाएंगे। तो आपने इधर अपना आठ कैरेक्टर के साथ में उससे ज़्यादा आप अपना पासवर्ड सेट करेंगे।
जैसे ही यहाँ पर देखिए मैं टाइप कर रहा हूँ अपना पासवर्ड, आप भी इस तरह से अपना पासवर्ड बना लें और उसी पासवर्ड को फिर यहाँ पे कंफर्म कर दें, मतलब कि दोबारा टाइप करेंगे तो मैं भी इधर से कंफर्म कर लेता हूँ और आपका एक ग्रीन हो जाएगा। जैसे आपका ग्रीन होता है तो आप Create account पर क्लिक करेंगे। जैसे आप Create account पर क्लिक करते हैं यहाँ पर प्रोसेस होगी और प्रोसेस में आपका दो से तीन सेकंड लग सकते हैं। और ये देखिए आपका जो है वो कंप्लीट हो चुका है, कांग्रेस करके बोल रहा है, तो आपका अकाउंट जो है वो बन चुका है। अब आप सिंपली इसको मिनिमाइज़ करेंगे और अपना जो है blue jeans app, जो आपका video conferencing app है, उसको ओपन करेंगे। तो मैंने यहाँ से ओपन कर लिया है। अब आपको इधर I have already account पर क्लिक करना है साइन इन वाले ऑप्शन पर। तो जैसे आप साइन इन पर क्लिक करेंगे सिंपली अपना ईमेल दें जिससे आपने अपनी आईडी बनाई थी और उसके बाद पासवर्ड डालेंगे यहाँ पर जो आपने उस टाइम पर पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट किया था थोड़ी देर पहले। तो आपका देखिए यहाँ पर टिक भी आ जाएगा कि हाँ ये एग्जिस्ट करता है अकाउंट। उसके बाद आप सिंपली पासवर्ड डालें। तो जैसे ये देखिए मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल दिया हूँ। उसके बाद आपने सिंपली साइन इन पर क्लिक करना है। जैसे आप साइन इन पर क्लिक करते हैं आपको फर्स्ट लुक जो है वो इस तरह से देखने को मिलेगा। तो आपको ये सारी चीज़ें बता रहा है, तो हम लोग इसको बाद में भी सेट कर सकते हैं। ये शेड्यूल करने के लिए होता है सारी चीज़ें। तो मैं यहाँ पर सिंपली do it later पर क्लिक कर देता हूँ और इसको ओके पर क्लिक कर देता हूँ। तो सामने आपको शेड्यूल अ मीटिंग पर आपका ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ से आप अपनी मीटिंग जो है वो शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे कि आप कोई टीचिंग क्लास पढ़ाते हैं डेली बेस पर, तो उसका यहाँ पर ऊपर आप टाइटल दे करके और उसको डेली बेस पर अपनी मीटिंग जो है वो शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट में आपने टाइटल देना होगा, नीचे आप उसका डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, एंड डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं, पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी जो है वो एक मीटिंग जो है वो शेड्यूल कर सकते हैं सेव करके। और मैं अब बाकी की सारी चीज़ें जो बता देता हूँ, इस ऐप में काफ़ी कुछ आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आपको मीटिंग की यहाँ पर डिटेल देखने को मिलेगी, कितनी आपकी मीटिंग्स हैं। अब यहाँ पर जो प्लस आइकन है इसमें आप अपनी मीटिंग क्रिएट करेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले मैं आपको यहाँ पर आपके अकाउंट के बारे में बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आपका अकाउंट है, नाम है और आपका जो कंपनी नेम है, मीटिंग आईडी यहाँ पर देखने को मिल जाती है और पासकोड जिसके थ्रू कोई बंदा ज्वाइन कर सकता है मीटिंग आईडी और पासकोड के थ्रू। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन के थ्रू आप ज्वाइन और क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि ऑडियो वीडियो के थ्रू, सिंपली ऑडियो के थ्रू या फिर स्क्रीन शेयर के थ्रू। तो यहाँ पर एक फीचर और बहुत अच्छा है ये वाला, जिससे आप अपना डेटा बचा सकते हैं। अब लास्ट में हम लोग ये चीज़ सीख लेते हैं कैसे आप अपनी जो है मीटिंग क्रिएट कर सकते हैं। जैसे जैसे ही प्लस आइकॉन पर क्लिक करते हैं ये तीन ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, ज्वाइन विद आईडी और शेड्यूल और मीटिंग नाउ. तो यहाँ से आप अपना शेड्यूल कर सकते हैं जो मैंने आपको बता दिया है, और सिंपली आप मीट नाउ पर क्लिक करके अपना न्यू जो है मीटिंग क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, माइक्रोफोन ऑन, वीडियो ऑन। आप चाहें तो इसको रिमेंबर फॉर ऑल मीटिंग को भी ऑन कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको करना चाहते हैं। उसके बाद ज्वाइन मीटिंग पर क्लिक करेंगे। तो ज्वाइन मीटिंग का मतलब यहाँ पर यह है कि आप सबसे पहले कर रहे हो, इसलिए आप मीटिंग क्रिएट कर रहे हो। तो यहाँ पर ये मीटिंग जो है वो क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। ये आपसे कुछ परमिशन मांग रहा है, तो आपने इन परमिशन को जो है वो अलाउ कर देना है, जितनी भी आपसे ये परमिशन मांगता है। तो सबसे पहले देखिए हमारा जो कैमरा वो है वो ओपन हो चुका है।
उसके बाद हमारी जो मीटिंग है वो कनेक्ट होनी शुरू हो जाएगी, मतलब कि भी कनेक्ट हो रहा है और मीटिंग जो है वो क्रिएट होने लग जाएगी। तो यहाँ पे चार से पाँच सेकंड का टाइम लगेगा और ये जो है देखिए आपकी मीटिंग जो है वो क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पर आपको ये ऑडियो वीडियो के बारे में कुछ बता रहा है, तो मैंने इसको गोट it पर क्लिक कर दिया है। आपको ऊपर में टॉप में मिल जाती है आपकी मीटिंग आईडी और मीटिंग पासवर्ड, जिसके थ्रू बंदा कोई भी आपकी मीटिंग को जो है वो ज्वाइन कर सकता है। और यहाँ से आप शेयर इन्फो से इसको किसी के भी मतलब कि शेयर कर सकते हैं, जैसे कि ईमेल पर, टेक्स्ट मैसेज पर, या फिर कॉपी यूआरएल करके आप फेसबुक व्हाट्सएप पर भी इसको शेयर कर सकते हैं, ताकि कोई बंदा आपको जो है आपकी मीटिंग को ज्वाइन करे या आपके स्टूडेंट के साथ में। तो यहाँ पर ये ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ से आप अपनी वीडियो को जो है वो बंद कर सकते हैं, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से वीडियो बंद हो गया है और इससे ही आप ओपन कर सकते हैं। सिंपली सेम यहाँ से ऑडियो बंद कर सकते हैं और ऑडियो को बंद करने का सीन भी है, वीडियो को बंद करने का भी। यहाँ पर आप थ्री डॉट पर जाएंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन जो है देखने को मिल जाते हैं, जैसे स्क्रीन शेयर, तो ये भी मैं बताऊंगा कैसे होता है। और यहाँ से आप अपनी ऑडियो डिवाइस को जो है वो मैनेज कर सकते हैं, साथ में स्टार्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिलता है। तो अगर आप अपनी मीटिंग की जो है वो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं, बाद में अपने स्टूडेंट्स को उस रिकॉर्डिंग को सेंड कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर व्यू देखने को मिल जाता है कि आप किस व्यू में दिखाना चाहते हैं अपनी मीटिंग को। तो यहाँ पर स्पीकर व्यू है, गैलरी व्यू है और पीपल व्यू है। तो इस तरह से यहाँ पर व्यू को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप इनवाइट कोड के थ्रू इनवाइट कर सकते हैं। अगर आपकी मीटिंग में बंदे पूरे हो गए हैं तो वहाँ से लॉक का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं लॉक करने और अनलॉक करने के लिए भी मीटिंग में, ताकि कोई बंदा आपकी मीटिंग को ज्वाइन ना कर सके बाद में आपके स्टूडेंट पूरे होने के बाद। तो ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ से आप अपनी देखिए मैं शेयर करके भी बता देता हूँ लिंक, मैं यहाँ पर ओनली मतलब कि व्हाट्सएप पर शेयर कर रहा हूँ, तो आप चाहे तो फेसबुक पर भी कर सकते हैं। मैं आपको अब ज्वाइन करना बताऊंगा कि कैसे ज्वाइन करेंगे। तो यहाँ से आप सिंपली अपना कोई भी अपना लिंक सेंड कर देंगे वहाँ से कॉपी करके, या फिर आप अपनी मीटिंग आईडी के थ्रू भी कर सकते हैं। तो हम इस वाले डिवाइस में ज्वाइन करके बताऊंगा कि कैसे ज्वाइन करना है किसी बंदे ने। तो मैं फ़िलहाल इसको भी पीछे रख देता हूँ अपनी होस्ट डिवाइस को, और इसमें हम लोग ज्वाइन करके बताने वाले हैं इस वाले फ़ोन में। तो सिंपली आप अपना जो है जो उस बंदे ने आपको ईमेल पर या फिर लिंक सेंड किया है उस लिंक पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मेरे पास ये लिंक आया है, मैंने ही सेंड किया था अपने दूसरे फ़ोन से। तो यहाँ पर मैं blue jeans ओपन कर लूँगा क्योंकि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। उसके बाद आपको इधर एक ऑप्शन मिलता है app audio and video and dial and audio, तो वो आप इनमें सेलेक्ट कर सकते हैं किस चीज़ से आप जाना चाहते हैं या फिर ओनली स्क्रीन आप शेयर करना चाहते हैं। तो मैं ऑडियो एंड वीडियो के थ्रू जाऊंगा, आप चाहें तो कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं इनमें से अपना डेटा बचाने के लिए। तो मैं ऑडियो एंड वीडियो पर जा रहा हूँ। अब देखिए हमारा कैमरा जो है वो ओपन हो चुका है और हमारी जो होस्ट डिवाइस है, हमने जब लिंक शेयर किया था तो वो मिनिमाइज में था, तो मैं अपने उसको ओपन कर लेता हूँ यहाँ से अपने blue jeans को। और देखिए हमारा यहाँ पर जो मीटिंग है वो ओनली हमारी स्टार्ट हो चुकी है, हमने इस फ़ोन से ज्वाइन कर लिया है और वो हमारा जो राइट हैंड में है वो होस्ट है। तो इस तरह से देखिए हमारी जो है मीटिंग वो क्रिएट हो गई। और बाकी के सारे ऑप्शन भी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर हमने स्क्रीन शेयर वाला था तो आप यहाँ से स्क्रीन शेयर भी कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। तो जैसे ही मैं यहाँ पर देखिए शेयर पर क्लिक करूँगा, मेरे राइट हैंड वाली डिवाइस का जो है यहाँ से स्क्रीन शेयर होने लग जाएगा। पहले आपने इसको परमिशन देनी होगी यहाँ से, तो ये ओपन कर लेगा ऑटोमेटिक। उसके बाद जैसे आप बैक करेंगे तो आपकी स्क्रीन है देखिए इधर वाली राइट वाली, वो लेफ्ट राइट जो लेफ्ट में है वो वहाँ पर शो होने लग जाएगी, क्योंकि हम होस्ट डिवाइस से अपनी स्क्रीन जो है वो शेयर कर रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, आप जो भी आप अपनी स्क्रीन पर करोगे वो वहाँ पर उसको देखने को मिल जाएगी आपके यूज़र को जो भी आपको देख रहा होगा। तो इस तरह से आप अपना इस ऐप को जो है वो यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको टॉप में कुछ चीज़ें मिल जाती है, जैसे कि लो डेटा, तो अगर आपके पास डेटा कम है तो ओनली आप वो मतलब कि अपनी ऑडियो वीडियो को म्यूट कर सकते हो। यहाँ पर आप कम्युनिकेट करना चाहते हो ओनली तो आप अपनी वीडियो को स्टॉप कर सकते हो, ओनली ऑडियो आपका अनम्यूटेड रहेगा। और अगर आप यहाँ पे नीचे देखिए जाना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपना ये बंद कर सकते हो। और स्टैंडर्ड वाले ऑप्शन में मैं आपको बता दूँ, जैसे कि ऊपर स्टैंडर्ड वाला वर्जन है तो उसमें आप सीधे अच्छे से कर सकते हो। यहाँ से आप अपनी मीटिंग आईडी बंद करना चाहते हो या मीटिंग मतलब कि लीव करना चाहते हो तो यहाँ से आप अपनी मीटिंग को जो है वो एंड कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपना जो है ये blue jeans app use कर सकते हो video conferencing के लिए। मैंने सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बता दी हैं कि कैसे यूज़ करना है। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ जो है वो शेयर करें। अगर आप इसी तरह के वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं ऐसे किसी अगले वीडियो में। Bye bye.